पाकिस्तान के प्रदान मंत्रे इमरान खान को अब विपक्ष की चुनोती से भी निपटना पड़ रहा है। प्रदान मंत्रे इमरान खान को अब विपक्ष की चुनोती से भी निपटना पड़ रहा है। पाकिस्तान के प्रदान मंत्रे इमरान खान अबने ही घर में चौतरफा घिर गए हैं। इमरान पहले से ही डूपती अर्थ्विवस्था, महंगाई, बलुचिस्तान में विद्रो और कटरपंतियों की चुनोती से जूज रहे हैं। चीन के दौरे से वापस आते ही पाकिस्तान के प्रदान मंत्रे इमरान खान की कुर्से पर संकट मंड़ाने लगा है। इमरान के खिलाफ पूरा विपक्ष एक जुट हो गया है विपक्षी पार्टियों ने मिलकर सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाने का फैसला किया है विपक्ष इमरान को ललकार रहा है, चुनौती दे रहा है और दावा कर रहा है कि अविश्वास प्रस्ताव के दोरान इमरान सरकार गिर जाएगी पाकिस्तानी मीडिया की रिपूर्ट के मुताबिक बिलावल भुट्टो और नवाज शरीफ की पार्टी ने हाथ मिला लिया है पाकिस्तान डेवलप्मेंट मूव्मेंट नाम से गडबंधन बनाया गया है विपक्षी गडबंधन का नेता पजलूर रहमान को बनाया गया है विपक्ष ने अविश्वास प्रस्ताव को लेकर तैयारियां पूरी कर ली है सरकार को समर्थन दे रहे कुछ नेता भी विपक्ष के संपर्क में है इस बीच पाकिस्तान पीपूल्स पार्टी के अध्यक्ष बिलावल भुटो ने ट्वीट के जरिये इमरान खान पर निशाना साधा है भुटो ने ट्वीट किया कि अधिकांश विपक्षी पार्टी अविश्वास प्रस्ताव लाने के पक्ष में है इमरान सरकार ने जरता का विश्वास खो दिया है जल्द ही संसत भी सरकार में अपना विश्वास खो देगी इससे पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवास की नेता मर्यम नवास ने भी इमरान सरकार गिराने का दवा किया था उन्होंने कहा था कि जल्द लोगों को खुशखबरे मिलने वाली है पाकिस्तान में अफिरेक में कुछ नए समीकरण बन रहे हैं पाकिस्तान की बिरोधे पार्टियों ने यानि पीपी ने और नवाज शरीफ की पी-ए-मेल ने हाथ मिला लिया और इससे लगता है कि शायद कुछ ऐसा हो कि इमरान सरकार के लिए खत्रा हो जाए 2021 में भी इमरान सरकार के खिलाफ नवाज शरीफ के भाई शाहबाज शरीफ अविश्वास प्रस्ताव लाए थे लेकिन उस वक्त इमरान सरकार महस एक वोट से बच गई थी पाकिस्तान नाशनल असेंबली का समीकरण बता रहा है कि इस बार इमरान के कुरसी बचना काफी मुश्किल है पाकिस्तान नाशनल असेंबली में कुल 342 सीट है सरकार बनाने के लिए 177 सीटों की ज़रूरत है इम्रान के पार्टी तहरीके इंसाफ के पास 156 सांसद हैं सहयोगी दलों के साथ इम्रान सरकार चला रहे हैं विपक्ष का दावा है कि इम्रान के सहयोगी उसके साथ आएंगे विपक्ष का दावा सही निकला तो इम्रान के कुर्सी जा सकती है पाकिस्तान में 2023 में होने वाले आम चुनाव से पहले ही इमरान सरकार खत्रे में आ गई है अविश्वास प्रस्ताव से पहले ही इमरान खान हतियार डालते नजर आ रहे हैं इमरान खान ने शुक्रवार को इस बात को कुबूला कि वो देश में बदलाव नहीं ला सके जैसा उन्होंने सत्ता में आने से पहले वादा किया था इमरान ने इसके लिए अफसोस जताते हुए सरकार की नाकामी बताया पाकिस्तान मीडिया में छपी रिपोर्ट के मताबिक इमरान ने कहा कि शुरुवाती दौर में हमने करांतिकारी कदम उठा कर तेजी से बदलाव लाने की कोशिश की लेकिन बाद में हमें ऐसास हुआ कि हमारा ये तंत्र इस तरह की जटके सहने को तयार नहीं है सरकार उन नतीजों को नहीं ला सकी जिसका वादा किया था याने खुद इमरान खान भी समझ चुके हैं कि इस बार उनके कुर्सी बचना नामुम्किन है देश की अर्थ्विवस्था चौपट हो चुकी है लोगों पर महंगाई की मार पड़ रही है कटर पंथी हावी हो रहे हैं देश के कई हिस्सों में असंतोश है हर मोर्चे पर घिरे इमरान के सामने अब विपक्ष की बड़ी चुनौती है जिससे पारबाना उनके लिए टेड़ी खीर साबित हो रहा है ब्यूरो रिपोर्ट जी मीडिया अगर पाकिस्तान की बात करें तो चाहें इमरान खान हो नवाज शरीफ हो या फिर भुट्टोख खांदान हो सब के सब सेना की कटपुतलियां है दुनिया को दिखाने के लिए लोकतंत्र का दिखावा करने के लिए सेना अपनी मर्जी से एक कटपुतली हटाती है दूसरी को बिठाती है और अब ऐसा लगता है कि इमरान खान का वक्त पूरा हो चुका है